जो हमारी सोच है वही हमारे लिए सच है। ये इस दुनिया का सबसे बड़ा सच है। दोस्तों, जीतने वाले कभी हार नहीं मानते और हार मानने वाले कभी जीत नहीं सकते। असफलता ही सफलता की शुरुआत है। इसीलिए तो कहते हैं, होके मायूस ना आंगन से उखाड़ो ये पौधे, धूप बरसी है यहाँ तो बारिश भी यहीं पे होगी। अगर सीखना है दिए से तो जलना नहीं मुस्कुराना सीखो। अगर सीखना है सूर्य से तो डूबना नहीं उठना सीखो। अगर पहुँचना हो शिखर पर तो राह पर चलना नहीं, राह का निर्माण सीखो। जो अपने रास्ते खुद बनाते हैं वही शिखर पर पहुंचते हैं। एक बार स्वामी विवेकानंद जी से पूछा कि सब कुछ खोने से ज्यादा बुरा क्या है? स्वामी जी ने जवाब दिया, उस उम्मीद को खो देना जिसके भरोसे हम सब कुछ वापस पा सकते हैं। दोस्तों, जीवन को बदल देने वाले 8 सूत्र। जिंदगी में कभी भी हार मत मानना, अपने कीमती समय को कभी बर्बाद मत करना, हमेशा खुद पर सबसे ज्यादा भरोसा रखना, बिना रुके हमेशा आगे बढ़ते रहना, जिंदगी में हमेशा ईमानदारी से मेहनत करना, अपनी मंजिल और अपने लक्ष्य को तय करके रखना, कभी भी मन को भटकने मत देना और अपने क्रोध पर काबू रखना। लोगों का मानना होता है कि समय और तारीख के बदलने पर जिंदगी भी बदल जाती है। दोस्तों, लेकिन जिंदगी का बदलाव किसी तारीख पर निर्भर नहीं करता। ये तो एक ऐसी प्रक्रिया है जो हमेशा चलती रहती है। जिंदगी में कोई चीज अगर स्थिर है तो वो है बदलाव। जिंदगी में हर पल बदलता है। उन बदलते पलों में हो सकता है आप नया घर ले सकते हो, नई जगह पर जा सकते हो, नया जॉब हासिल कर सकते हो, नई कार खरीद सकते हो, शादी या तलाक भी कर सकते हो। आपको आर्थिक लाभ भी हो सकता है या हानि भी हो सकती है। बदलाव कुछ भी हो सकते हैं। बस आपको एक चीज याद रखनी है कि हर नकारात्मक परिस्थिति भविष्य में आपके लिए सकारात्मकता के बीज बोती है। यदि कोई पुरानी चीज आप खो रहे हो तो आपको भविष्य में उससे अच्छी चीज मिल सकती है। इसीलिए बदलाव को, चुनौतियों को अवसर की तरह स्वीकार करो और अगर आप ऐसा करोगे तो आपका जीवन बहुत ज्यादा सरल और आप जिंदगी में बहुत ज्यादा सफल हो जाएंगे। तो बदलाव से मत डरिए और सकारात्मक सोच के साथ अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ते चलिए। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में जो आपके जीवन में सकारात्मक ऊर्जा को भर दे और आपको दिखाए एक सही दिशा।